Again good morning student, मैं हूं Sushil Swami. हमारा जो चैप्टर चल रहा है एसिड बेस एंड सॉल्ट, उसके टू पार्ट्स पहले ऑलरेडी हमने बना दिए। जो स्टूडेंट ने पहले वाले टू पार्ट्स नहीं देखे वो उस टू पार्ट्स को प्लीज़ देखें, उसके बाद में ये पार्ट स्टार्ट करें। आज का हमारा जो टॉपिक है क्लासिफिकेशन, हम जो हमारा जो क्लासिफिकेशन टॉपिक चला था, in previous video we classify acid in two parts on the basis of their origin. Origin के बेस पे अंदर मैंने Acids को टू पार्ट्स में क्लासीफाई किया था। फर्स्ट इज ऑर्गेनिक और सेकंड इज मिनरल. ठीक है, उस टॉपिक के बारे में बात कर चुके हैं। आज हम फिर फर्दर क्लासीफाई करने वाले हैं Acids को, लेकिन हमारा आज का जो बेस जो होगा वो डिफरेंट बेस होगा कि डिफरेंट बेस के ऊपर हम इसको क्लासीफाई करने वाले हैं। Acid, okay, we can acid, uh, we can classify acid into two parts on the basis of their strength. आज हमारा जो क्लासिफिकेशन करने का जो बेसिस है वो क्या है, उसकी स्ट्रेंथ है। ओके, तो हमारे यहाँ पे इसमें आप लिख सकते हैं classification on the basis of, classification on basis of, classification on basis of strength. Okay student, previous वाले वीडियो में बहुत अच्छी तरह से हम इसको, अ, क्लियर कर चुके हैं। पिछला जो हमने क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन किया था वो क्लासिफिकेशन हमारा बेस था ओरिजिन का। आज हमारा जो क्लासिफिकेशन का जो बेस है वो है स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ के बेस पे हम इसको क्लासीफाई करने वाले हैं। On the basis of strength we can classify acid into two parts, strong and weak. Okay, strong and weak. Okay, strong acid, you can say weak acid. Okay student, तो यहाँ पे सबसे पहले हमने बात जो की है strong acid and weak acid. What is the mean of strong and what is the mean of weak? Simple सी बात है, स्ट्रॉन्ग का मतलब पावरफुल एंड वीक का मतलब वीक यानी कि कमजोर। और मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग एसिड कौन से होते हैं, जो मिनरल एसिड, जो मिनरल एसिड होते हैं, mineral acid generally, mineral acid is generally, ये क्या होते हैं, generally mineral acids are strong. ठीक है ना, ये क्या होते हैं, स्ट्रॉन्ग होते हैं। एक्सेप्शन, एक्सेप्शन क्या होगा स्टूडेंट, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था। जिन स्टूडेंट ने वीडियो देखी है वो तो इसका आंसर देने में कैपेबल है, जिन्होंने वीडियो नहीं देखी वो प्लीज़ पिछली वीडियो जरूर देखें। मैंने बताया मिनरल एसिड जनरली क्या होता है, स्ट्रॉन्ग होते हैं, लेकिन मैंने एक एक्सेप्शन आपको बताया था। एक्सेप्शन क्या है, एक्सेप्शन है इसका carbonic acid. Carbonic acid mineral acid है, but that is weak acid, वो वीक एसिड है। वो मिनरल एसिड होते हुए वो क्या है, वीक है। और इसके बारे में हमने जो बात किया था, जो ऑर्गेनिक एसिड जो है, वीक एसिड में कौन से हमने किए थे, जो ऑर्गेनिक एसिड, ऑर्गेनिक एसिड जो है वो क्या है? वीक है वो। क्या है वो? वीक है। क्लियर हो रही बात स्टूडेंट? तो इसके बारे में हम पहले भी हम बात कर चुके हैं, ठीक है। स्ट्रॉन्ग एसिड कौन से हैं? जनरली जो मिनरल एसिड है वो स्ट्रॉन्ग जनरली वर्ड क्यों लिखा है? क्योंकि मैंने आपको कार्बोनिक एसिड मैंने आपको एग्जांपल बता दिया, एक्सेप्शन बता दिया कि वो क्या है, वीक एसिड है। और वीक एसिड में क्या है, जो सारे जो ऑर्गेनिक जो Acids हैं that is weak acid. Okay, तो यहाँ पे अपने एग्जाम्पल अगर आप लिखना चाहें तो एग्जाम्पल वैसे मैं आपको बता चुका हूँ, फिर भी एग्जाम्पल आप लिखना चाहें स्ट्रॉन्ग एसिड के तो S C L, S two S O four, ठीक है, एच एन ओ थ्री, ठीक है, these are example of strong acid. और इसके बारे में अपने बात करें तो इसके एग्जाम्पल आप जो सारे जो ऑर्गेनिक एसिड हैं like oxalic acid, oxalic acid हो गया या एसिटिक एसिड हो गया, ये सारे यहाँ पे क्या है, वीक एसिड है। ओके, यहाँ पे और सारे आप ले सकते हैं, मैथनोइक एसिड हो गया, मैथनोइक एसिड। तो ये कुछ मैंने एग्जाम्पल लिए किसके, वीक एसिड के। ओके स्टूडेंट, अब अपने बात करते हैं कि how can we say that, that, uh, this acid is strong and this acid is weak. कैसे कह सकते हैं हम? कोई तो इनका बेस जो होगा ना, कोई इनका कोई रीज़न होगा किस बेस पे अपने कहते हैं कि हाँ भाई ये एसिड जो वीक है और ये स्ट्रॉन्ग है। कैसे कह सकते हैं? कोई लिक्विड आपके सामने पड़ा है कोई एसिड, तो बता दो कि उसको एसिड स्ट्रॉन्ग है वीक है, किस बेस पे बताएँ अपने? तो इसकी कुछ केमिकल प्रॉपर्टी है, केमिकल प्रॉपर्टी के बेस पे अपने उसको बता सकते हैं ये स्ट्रॉन्ग है या वीक है। लेकिन कैसे कहें ये स्ट्रॉन्ग जो वर्ड हमने यूज़ किया, क्या उसकी वो, अ, पावरफुल कैसे है वो, क्या उसकी कोई बॉडी वगैरह ज़्यादा है, उसकी बॉडी कम है, ये कमज़ोर है और ये यानी कि स्ट्रॉन्ग है, बॉडी वगैरह कुछ ज़्यादा है इसकी, ऐसा तो नहीं है। चलो let's see, अपने इसको देखते हैं कि ये स्ट्रॉन्ग कैसे है। तो स्टूडेंट एक चीज़ अपने माइंड में क्लियर रखना कि स्ट्रॉन्ग का मतलब यहाँ पे क्या है कि जो acid, which acid completely ionized in water, जो एसिड जो है, किसी भी एसिड के बारे में बात कर रहा हूँ, जो एसिड कंप्लीटली आयोनाइज हो जाए, यहाँ मैंने एसिड के बारे में बात किया, एसिड, एसिड को मैंने यहाँ पे इसको वाटर में इसको डिसोल्व किया, जो एसिड को अपने वाटर में डिसोल्व करते हैं और वो कंप्लीटली आयोनाइज हो जाए, कंप्लीटली क्या हो जाए, आयोनाइज्ड, ठीक है ना, आयोनाइज्ड, कंप्लीटली आयोनाइज हो जाए, आयंस के अंदर वो टूट जाए, तो उसको अपने क्या बोलेंगे, स्ट्रॉन्ग। आप इसको यहाँ पे आयोनाइज वर्ड यूज कर सकते हैं, कंप्लीटली डिसएसोसिएट यूज कर सकते हैं, डिसोसिएटेड, ठीक है ना, या ब्रेकडाउन आप यूज कर सकते हैं, कोई भी आप वर्ड यूज कर सक-, कर सकते हैं। ब्रेकडाउन यानी कि सिंपल सा इनका सभी का मतलब क्या होता है, टूटना। क्या मतलब इनका, टूटना। लेकिन आपको मैं ज़्यादा जो प्रेफर जो करूँगा वर्ड, आपने वर्ड यूज़ करना है आयोनाइज। आयोनाइज में क्या होता है कि आपको तोड़ने के साथ साथ में आप इसमें बता रहे हो कि कैसे अपने आयंस में टूटता है, ये किसमें टूटता है, आयंस के अंदर। आयन से वर्ड बना है आयोनाइज। और यहाँ पे सेम अगर यहाँ पे वीक के बारे में अपने बात करूँ कि जो एसिड कंप्लीटली ना टूटे, अगर इसके बारे में अपनी बात करें तो आप इसका अपोजिट, क्योंकि हमें एक स्ट्रॉन्ग है और एक वीक है, एक स्ट्रॉन्ग वीक के बारे में अपनी बात करें, अगर ये कंप्लीटली टूट रहे हैं तो आप इसका आंसर क्या देंगे, not Completely ionise. Simple सा मतलब है, आपको पता है कि ये यहाँ पे कंप्लीटली टूट रहा है, ये कंप्लीटली नहीं टूट रहा, सिंपल सा मतलब इसका। चलो let's see, we take an example, let's take an example, एक एग्जांपल अपने लेते हैं। जब फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे लिया एच सी एल, क्या लिया? एच सी एल, और एच सी एल को किसमें डिसोल्व किया? वाटर में। ओके, यहाँ पे मैंने लेट हमने इसको मान लिया कि मैंने 100 मॉलिक्यूल मैंने क्या लिए? एच सी एल के लिए। अब 100 मॉलिक्यूल मैंने एच सी एल के लिए, तो जो एच सी एल के जो 100 मॉलिक्यूल है वाटर के अंदर 100% टूट जाएंगे, यानी पूरे के पूरे टूट जाएंगे, ठीक है ना। 100 मैंने एच सी एल लिए थे, 100 के 100 मुझे क्या मिल गए यहाँ पे? एच प्लस आयन मिल गए, और 100 ही मुझे यहाँ पे क्या मिल गए? सी एल क्लोराइड आयन मिल गए, क्योंकि एच सी एल है, एच सी एल यहाँ पे जो मैंने 100 एच सी एल लिए तो 100 में से 100 तो एच प्लस निकल जाएंगे, 100 एच प्लस निकल जाएंगे, और 100 यहाँ पे क्या निकल जाएंगे? सी एल। और जब भी कभी आप इनको ब्रेक करें तो आप इनके बॉटम के अंदर एक्वस लगाना जरूर लिख, जरूर लिखें, एक्वस लगाना भूले ना। एक्वस क्यों लगाना जरूरी है ये भी आपको मैं क्लियर करूंगा। पहले आप बस इतनी बात समझिए कि मैंने 100 मॉलिक्यूल्स लिए हैं, we take 100 molecules of H C L and dissolve in water. Okay, when dissolved in acid in water, then it, uh, ionize, it you can say it completely ionize, completely ionize 100 लिए तो 100 यहाँ पे आयंस हमें मिल जाएंगे, 100 H plus हमें आयन मिल जाएंगे। In case of weak acid, weak acid का एग्जांपल ले लेते हैं। यहाँ पे ले लिया मैंने C S three C O H, it is example of weak acid. Uh, name of, uh, this compound is ethanoic acid and you can say acetic acid. इसको मैंने वाटर में डिसोल्व किया और वाटर में डिसोल्व किया तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैंने 100 लिए हैं और 100 में से कुछ मॉलिक्यूल्स यहाँ पे इसमें ब्रेक डाउन हुए हैं, कुछ ब्रेक डाउन नहीं हुए। तो यहाँ पे ये ब्रेक डाउन कैसे होगा? एच प्लस आयन रिलीज करेगा, तो यहाँ प्रोडक्ट आपका क्या बन रहा है? C S three C O O negative, और यहाँ पे आपको प्लस के अंदर यहाँ पे क्या मिल गया? एच प्लस। सेम है जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आपने इसके जो आयंस हो रहे हैं उनके बॉटम के अंदर आपने क्या लिखना है? ए क्यू एक्वस और ए क्यू यहाँ पे एक्वस। क्लियर हो रही स्टूडेंट बात आपको ये? अब यहाँ पे देखिए कि मैंने यहाँ पे 100 लिए, लेकिन क्या 100 मुझे यहाँ पे आयंस ऑब्टेन हुए? नहीं हुए। फॉर एग्जांपल मुझे मैं देखिए यहाँ पे जैसे मानो कि 50 मिल गए या 60 मिल गए या कितने भी मान लीजिए, बस 100 पूरे नहीं है। ओके, यानी कि 100 में से पूरे नहीं डिसएसोसिएट हुए, कंप्लीटली नहीं टूटा, इनकम्प्लीटली टूटा है। या आप कैसे not completely ionise या इनकम्प्लीटली आयोनाइज, दोनों का मीन सेम है, या तो इनकम्प्लीटली बोल दीजिए या not completely बोल दीजिए। मीन तो दोनों का सेम है कि कंप्लीटली हमें प्रोडक्ट में इसमें 100% ये डिसएसोसिएट नहीं हो रहा, 100% हमें आयंस नहीं मिल रहे। तो आपको पता है ओवरऑल यहाँ पे क्या हुआ, concentration of H plus ion, concentration Concentration of H plus ion यहाँ पे क्या हुई? Concentration of H plus ion हमारे पास में यहाँ पे क्या है? हाई। क्या है? हाई। और यहाँ पे अपने बात करें तो कंसंट्रेशन को शॉर्ट फॉर्म में सी यू एन सी यहाँ पे लिख सकते हैं। कंसंट्रेशन ऑफ यहाँ पे H plus ion की बात करूँ तो ये यहाँ पे क्या है? लेस। सिंपल सी बात समझ में आ रही है। सुनो, फिर रिपीट कर रहा हूँ मैं, दोबारा ध्यान से देखिए। यहाँ पे कंसंट्रेशन क्या है, आपको पता है ये पूरा नहीं टूट, सॉरी पूरा कंप्लीटली टूट चुका है, तो H plus ion के नंबर्स भी ज़्यादा होंगे। The number of H plus ion is high in strong acid and the number of H plus ion is less in weak acid. इसमें कम है और इसमें क्या है, ज़्यादा है। तो ये क्लियर हो चुके हैं। अब देखिए इसके बारे में अपने बात करते हैं, यहाँ पे ऐसा क्यों हुआ, यहाँ पे ये जो रिएक्शन जो होती है ये कंप्लीटली क्यों नहीं टूटा, इसका रीज़न आपको बता रहा हूँ मैं। ये कंप्लीटली इसलिए नहीं टूटा क्योंकि ये रिएक्शन क्या होती है, रिवर्सिबल होती है। रिवर्सिबल का मतलब एरो का साइन अगर एक ही डायरेक्शन में लगा हुआ है, it's mean ये प्रोडक्ट से, सॉरी रिएक्टेंट से आपका प्रोडक्ट बन रहा है। लेकिन एरो का साइन अगर इस तरफ ही बना होता है तो उसको अपने बोलते हैं ये रिएक्शन रिवर्सिबल है, यानी कि रिएक्टेंट से आपका प्रोडक्ट बन रहा है, लेकिन ये जो प्रोडक्ट है वापस आपका किसमें कन्वर्ट हो रहा है, रिएक्टेंट में। फॉर देखिए जैसे, जैसे C S three C O H है, हंड्रेड मैंने लिए, कुछ यहाँ पे टूट गए, ठीक है ना, कुछ टूटने के बाद में ये वापस जुड़ गए, वापस जुड़ के क्या बन गए, वापस C S three C O C H बन गए, फिर कुछ टूट गए, फिर क्या हुआ, ये वापस यहाँ पे जुड़ गए। तो इस तरह से ओवरऑल यहाँ पे कंसंट्रेशन क्या हो रही है, H plus के नंबर्स यहाँ पे क्या हो रहे हैं, कम होते जा रहे हैं, यानी कम रहेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, एच सी एल यहाँ पे क्या हुआ, कंप्लीटली आपका ब्रेकडाउन हो चुका है। तो अगर ब्रेकडाउन कंप्लीटली हो चुका है तो it release the higher number of H plus ion, ठीक है। ये एक फॉरवर्ड डायरेक्शन के अंदर है, मैंने आपको प्रीवियस चैप्टर में आपको बताया था कि एरो का साइन अगर बहुत साइड में हो तो उसके लिए अपने क्या, उसको अपने क्या बोलते हैं, रिवर्सिबल रिएक्शन। तो इसके लिए अपने जो एरो का साइन लगाएँगे इस तरह से लगाएँगे, हाफ एरो इस तरफ हो, हाफ एरो इस तरफ, ओके, ठीक है ना। दोबारा आपको मैं साइन को यहाँ पे रिप्रेजेंट कर देता हूँ। देखिए इस तरह से हाफ एरो इस तरह से और हाफ एरो इस तरह से, और ये जो एरो का साइन जो होता है ये, ये इंडिकेट करता है कि ये जो रिएक्शन है रिवर्सिबल रिएक्शन है, यानी कि आपका रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो रहा है, लेकिन आपका ये प्रोडक्ट फाइनल नहीं है, स्टेबल नहीं है। क्या नहीं है, स्टेबल नहीं है, और ये क्या होता है वापस इसमें कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो ये क्या होगा, वीक एसिड होगा। क्या होगा, वीक एसिड। बात समझ में आ रही है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पे ये आपको जो साइन है ये रिवर्सिबल का साइन है, यानी कि आपके एसिटिक एसिड के 100% ये डिसएसोसिएट नहीं हो रहे, इनकम्प्लीटली आयनाइज हो रहे हैं, और ये वापस किस में बदल रहे हैं, अपने रिएक्टेंट में बदल रहे हैं। So that the number of and you can say the concentration of H plus ion is less. ये यहाँ पे H plus के आयन क्या हो जाएगी, लेस हो जाएगी। I think आपको ये बहुत अच्छी तरह से क्लियर हो चुका है। अगर आपको पूछते हैं what is which acid is strong and how can you explain this, this acid is strong and this acid is weak, Now I think you can able to explain and you give your answer. अब अपना आंसर देने में कैपेबल है कि इसका आंसर क्या होगा। जो एसिड कंप्लीटली आयोनाइज होगा तो वो क्या strong acid, and which acid is not completely ionise. Ionise का मतलब अपने आयंस में टूटना, आयोनाइज मीन आयंस में टूटना। ओके, आयंस यहाँ पे जैसे H plus है, Cl minus है, और यहाँ पे क्या है C S three C O है, और यहाँ पे H plus है, तो ये इसके आयंस हैं। कंप्लीटली टूटेगा तो वो क्या हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग एसिड है, कंप्लीटली नहीं टूटेगा तो वो क्या है, वीक एसिड है। क्लियर हो चुकी है स्टूडेंट बात? फिर मैं आपसे पूछ रहा हूँ स्टूडेंट, बात क्लियर हो चुकी है? हाँ जी, ठीक है। तो नेक्स्ट हमने बात करें, मैंने आपको यहाँ पे एक्वस के बारे में आपको बता दिया। एक चीज़ आप यहाँ पे ध्यान रखना कि आप यहाँ पे मैंने एक्वस वर्ड क्यों लिखा है। एक्वस वर्ड मैंने यहाँ पे जो Acids के, सॉरी आयंस के नीचे इसलिए लिखा है क्योंकि जो H plus जो होता है ना, H plus क्या होता है, अनस्टेबल होता है। यानी ये जो Cl minus के बारे में बात करें, ये क्या होते हैं, अनस्टेबल, ठीक है, unstable in aqueous solution. Okay, तो H plus के बारे में बात कर रहा हूँ। यहाँ पे जो H plus जो यहाँ पे क्या है, अनस्टेबल है। तो अनस्टेबल होने के कारण ये क्या करता है कि ये एग्जिस्ट नहीं करता है H plus के अंदर, H plus के अंदर एग्जिस्ट नहीं करता। तो ये क्या करता है कि वाटर जो H plus जो है यहाँ पे, ये वाटर के साथ में क्या होता है, कनेक्ट हो जाता है। और वाटर के साथ में कनेक्ट होने की वजह से या तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो, you can write this in इस, यानी कि this form, आप इसको H plus इसके बॉटम में AQ लिख सकते हैं, या आप इसको क्या कर सकते हैं, इसको ऐड कर सकते हैं। हाइड्रोजन के नंबर यहाँ पे कितने, टू है, यहाँ कितने, वन है, टू और वन कितने हो गए, three. Okay, total number of hydrogen is three and number of oxygen is one. अब देखिए इन दोनों को मैंने आपको जोड़ तो दिया, लेकिन यहाँ पे देखो ये चार्ज भी तो था, ये क्या है, क्या था यहाँ पे, चार्ज। तो इस चार्ज का क्या करें, तो ये चार्ज क्या होगा, इस पूरे के ऊपर क्या हो जाएगा, इस पूरे के ऊपर अपने इसको लगा देंगे प्लस का साइन। ओके, तो यहाँ पे क्या, इसको अपने बोलते हैं हाइड्रोनियम आयन। क्या बोलते हैं इसको अपने, हाइड्रोनियम आयन। तो अब क्लियर हो चुकी है कि हाइड्रोनियम आयन कैसे बना। H plus ion is a unstable, unstable in aqueous solution, unstable है ये, तो ये कह रहे हैं वाटर के साथ में कनेक्ट होके, वाटर के साथ में जुड़ कर ये हाइड्रोनियम आयन की फॉर्मेशन कर लेगा। आप H plus अगर आपने अकेला लिख दिया तो उसको अपने गलत में उसको मानेंगे, आपने H plus को इसको AQ की फॉर्म में ही लिखना है। एक बात और बताता हूँ यहाँ पे H plus के बारे में आपको एक बात और बताता हूँ। H plus को यहाँ पे अपने प्रोटॉन भी डिनोट कर सकते हैं। प्रोटॉन कैसे, अगर मैं आपको ये कह दूं कि एसिड रिलीज प्रोटॉन, तो क्या ये सही होगा, सही होगा या नहीं होगा? अभी आपने कहा सर कैसे प्रोटॉन, तो आपने देखा कि प्रोटॉन तो एक न्यूक्लियस के अंदर होता है और ये आप बात समझ में नहीं आई। चलो इसको अपने समझते हैं।
ये एटम है किसका? हाइड्रोजन का। And you know that hydrogen contain and you can say hydrogen hydrogen carry या hydrogen have one electron. Hydrogen के पास में क्या होता है? एक इलेक्ट्रॉन होता है और उसके सेंटर में क्या होता है? एक ही प्रोटॉन होता है। ओके, जैसे मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ ये हाइड्रोजन है, तो हाइड्रोजन को मैंने यहाँ पे डिनोट कर दिया एच से। And you know that this is a neutral form, ये न्यूट्रल फॉर्म है। Why? Because hydrogen doesn't carry any charge, कोई चार्ज ये कैरी नहीं कर रहा। अब अपने क्या किया, इसको अपने वाटर के साथ में इसको जब अपने रिएक्ट करवाते हैं या जैसे मान लो कोई रिएक्शन करवाते हैं, तो रिएक्शन में यहाँ पे क्या होगा कि हाइड्रोजन रिलीज इलेक्ट्रॉन, अपना ये हाइड्रोजन क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन को रिलीज कर देगा। तो हाइड्रोजन जब अपने इलेक्ट्रॉन्स को जब रिलीज करेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखिए मैंने H plus लिखा है ना, और इन प्रीवियस क्लास हमने इसके बारे में बहुत इस तरह से क्लियर किया था कि ये जो what is ion, ion क्या होते हैं, which species carry any charge, कोई स्पीसीज है जो चार्ज को कैरी करती है तो पॉजिटिव चार्ज को कैरी करेगी या नेगेटिव चार्ज को कैरी करेगी, जैसे लाइक क्लोराइड आयन। तो पॉजिटिव चार्ज का मतलब क्या होता है? पॉजिटिव चार्ज मतलब होता है कि उसने इलेक्ट्रॉन को डोनेट किया है। क्या किया है? डोनेट किया है। कितना डोनेट किया है? It depends on number, ये नंबर पे डिपेंड करेगा। यहाँ पे अकेला प्लस का चार्ज है, it's mean इसने सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन को डोनेट किया है। And you know that hydrogen have only one electron, उसके पास में होता ही एक इलेक्ट्रॉन है, तो इससे ज़्यादा डोनेट कर ही नहीं सकता। ओके, तो एक इलेक्ट्रॉन था, इसने एक इलेक्ट्रॉन क्या कर दिया, डोनेट कर दिया। तो अब इसके पास में यहाँ पे देखिए सेंटर के अंदर मैंने जैसे आपको बताया इन सेंटर प्रोटॉन, यहाँ पे इसके पास में प्रोटॉन है, ठीक है, एक प्रोटॉन हमारे पास में है and proton carry positive charge and electron carry negative charge. इसका नेगेटिव इसका पॉजिटिव एक दूसरे कैंसिल आउट कर देता है, so that hydrogen is a neutral species. यहाँ पे न्यूट्रल स्पीसीज के फॉर्म में, बट इन this case यहाँ पे इलेक्ट्रॉन उसने क्या कर दिया, इलेक्ट्रॉन इसने सॉरी रिलीज कर दिया, डोनेट कर दिया, और इस केस में बारे इलेक्ट्रॉन इसने यहाँ पे रिलीज कर दिया। तो अब यहाँ पे इस हाइड्रोजन के पास में क्या है, हाइड्रोजन के पास में बचा क्या, हाइड्रोजन के पास में सिर्फ क्या बचा, ओनली प्रोटॉन। तो इसको अपने कैसे डिनोट करेंगे, H plus, इसके पास प्रोटॉन बचे हैं, तो क्या इसको मैं प्रोटॉन कह सकता हूँ? बिल्कुल कह सकता हूँ स्टूडेंट। अब तो आपको बात समझ में आ चुकी है ना। हाइड्रोजन के पास में क्या था, एक इलेक्ट्रॉन था, एक प्रोटॉन था, एक इलेक्ट्रॉन को मैंने डोनेट कर दिया, रिलीज कर दिया, तो उसके पास बचा क्या, hydrogen hydrogen have only proton, hydrogen के पास में सिर्फ एक प्रोटॉन है, तो क्या मैं इसको प्रोटॉन कह सकता हूँ? यस, इसको प्रोटॉन कह सकता हूँ। अब आपको ये पता है कि hydrogen sorry acid release H plus ion, अगर acid release H plus ion, तो अगर मैं ये कहूँ कि एसिड रिलीज प्रोटॉन, तो ये बात गलत नहीं होगी, ठीक है। अगर नेक्स्ट अगर आप किसी बुक के अंदर अगर आप पढ़ें कि कोई एसिड प्रोटॉन को रिलीज करता है, तो आपके पास में इसका आंसर है कि हाउ, कैसे रिलीज करता है, प्रोटॉन कैसे रिलीज करेगा।
ठीक है, प्रोटॉन का रिलीज मतलब ये नहीं कि वो अपने अंदर से एक प्रोटॉन को निकाल के बाहर निकाल रहा है। प्रोटॉन्स का मतलब क्या है कि अपने H plus ion को अपने प्रोटॉन कह सकते हैं। ओके, अब आपको समझ में आ गया। मैं कहीं भी अगर मैं प्रोटॉन की बात करूँ कि ये प्रोटॉन रिलीज कर रहा है तो आपके माइंड में आना चाहिए कि ये H plus ion release कर रहा है। ओके, तो ये हमने बात कर लिया किसके बारे में, स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड के बारे में। ठीक स्टूडेंट, अब अपने नेक्स्ट स्टूडेंट बात करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो स्ट्रॉन्ग एसिड था और ये वीक एसिड था, तो स्ट्रॉन्ग एसिड के बारे में अपने बात करते हैं। क्या मैं इसको ये कह सकता हूँ कि ये जो स्ट्रॉन्ग एसिड है इसके अंदर हाई कैपेसिटी होती है टू लूज प्रोटॉन। तो अपने कह सकते हैं have high capacity to lose a proton. देखिए स्टूडेंट, मैंने यहाँ पे प्रोटॉन लिखा है, कोई डाउट तो नहीं है ना, प्रोटॉन लिखा है। प्रोटॉन को अपने यहाँ पे क्या लिख सकते हैं इसको, H plus A Q, क्योंकि ए क्यू फॉर्म में मैंने आपको बताया एक्वा सोल्यूशन यहाँ पे क्यों लिखा मैंने, हाइड्रोनियम आयन भी आप कह सकते हैं इसको। Have high capacity to lose a proton, और इसके बारे में अपने बात करूँ तो इसमें have less capacity, have less capacity, इसके पास में जो इसकी जो कैपेसिटी क्या है, लेस है। ओके, एच प्लस आयन की जो रिलीज करने की इसकी जो टेंडेंसी है या जो कैपेसिटी के बारे में अपने बात करते हैं, इसकी कैपेसिटी कम है और इसकी कैपेसिटी क्या है, ज़्यादा है। कैसे है ये मैंने आपको बता दिया। ओके, तो ये कैसे इसको रिलीज कर सकता है कम और ये इसको ज़्यादा रिलीज कैसे कर सकता है, इसके बारे में डिटेल से हम बात कर चुके हैं। ओके स्टूडेंट, अब स्टूडेंट कुछ चीज़ों के बारे में अपने और बात कर लेते हैं। वैसे मैंने आपको इसके बारे में पहले भी बता दिया है, थोड़ा सा और इसमें देख लेते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे जैसे मैंने अभी जो बात किया था, यहाँ पे है स्ट्रॉन्ग एसिड, स्ट्रॉन्ग एसिड के बारे में बात कर रहे हैं, स्ट्रॉन्ग एसिड, और यहाँ पे क्या है, वीक एसिड। ओके, जैसे मैंने आपको बताया कि स्ट्रॉन्ग एसिड क्या है जी, क्या अगर अपने मिनरल एसिड के बारे में अपने बात करूँ, मिनरल एसिड्स जो होते हैं उनको अपने स्ट्रॉन्ग एसिड बोलते हैं। कार्बोनिक एसिड अगर अपने एक्सेप्शन को छोड़ दें, और वीक एसिड क्या होते हैं, जो सारे जो ऑर्गेनिक एसिड है which obtain from animals and plants. तो जो मिनरल जो एसिड जो हैं it is not safe, ये सेफ नहीं होते हैं। ड्रिंकेबल पर्पज से आप कह लीजिए या इसकी अपने जो खाने के लायक अपने बात करें तो ये not safe, ये क्या है, काफ़ी हार्मफुल होते हैं, harmful and you can say dangerous and you can say corrosive in nature, corrosive in nature. Corrosive का मतलब क्या होता है, it cause burning. ये क्या होता है, जैसे मानो कि अगर स्किन पे अगर गिर जाए तो स्किन पे अगर गिर जाते हैं, स्किन पे या अगर अपने बात करते हैं बॉडी के ऊपर, तो उसको ये जला देते हैं, ये कॉज बर्निंग। ओके, कोरोजिव इसको बोलते हैं कि इसका जो नेचर जो होता है काफ़ी ज़्यादा क्या होता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं, काफ़ी पावरफुल होते हैं, काफ़ी डेंजरस होते हैं। सो that काफ़ी केयरफुल इनका इस्तेमाल किया जाता है, काफ़ी जो केमिकल जो रिएक्शंस करवानी होती है। और ये डाइल्यूट फॉर्म के अंदर, इवन डाइल्यूट फॉर्म के अंदर, ये देखिए कंसनट्रेट फॉर्म के अंदर तो ये हार्मफुल हैं, इवन डाइल्यूट फॉर्म के अंदर भी, डाइल्यूट फॉर्म के अंदर भी इनको अपने कंज्यूम नहीं कर सकते, यानी कि not drinkable, ठीक है ना। यानी इसको डाइल्यूट फॉर्म के अंदर, वैसे देखिए Acids और बेस जो भी होते हैं, ऐसा नहीं कि मैंने आपको बताया एसिड खट्टे होते हैं तो हर किसी एसिड को आप जीभ से टेस्ट करके बताएँ कि हाँ ये खट्टा है या ये कड़वा है। तो ये जो दूसरे एसिड जो होते हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं, तो इनको अगर अपने टेस्ट करके देखें तो ये बर्निंग कर सकता है, ठीक है ना, मुंह जल सकता है, स्किन जल सकती है, क्योंकि इनका नेचर कैसा था, कोरोजिव होता है। Okay, but in case of weak acids के बारे में अपने बात करते हैं, वीक Acids क्या होते हैं, ये जनरली क्या होते हैं, सेफ होते हैं, ये जनरली सेफ है और इनका इस्तेमाल फूड ग्रेड इंग्रेडिएंट्स के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। इतने ज़्यादा डेंजरस नहीं होते अगर इनको डाइल्यूट फॉर्म के अंदर, ये सेफ होते हैं अगर इनका डाइल्यूट, डाइल्यूट फॉर्म के अंदर इनका इस्तेमाल किया जाए। डाइल्यूट का मतलब क्या होता है, मैं आपको आगे वैसे बताने वाला हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा बताता हूँ। डाइल्यूट का मतलब ये होता है कि वाटर की अमाउंट इसमें ज़्यादा होती है और एसिड की अमाउंट कम होती है। ओके, तो कुछ एग्जाम्पल अपने लेते हैं यहाँ पे, जैसे कि अपने जो ऑर्गेनिक एसिड, जैसे एसिटिक एसिड के बारे में अपने बात करूँ, एसिटिक एसिड है, एसिटिक एसिड का इस्तेमाल, एसिटिक एसिड हो गया, इसका इस्तेमाल अगर अपने देखें तो जैसे फूड इंग्रेडिएंट्स के रूप में किया जाता है एसिटिक एसिड या टार्टरिक एसिड का या सिट्रिक एसिड का, ठीक है। यहाँ पे एसिटिक एसिड का एक, यहाँ पे बात करें तो पिकल्स आपने देखे हैं, जो पिकल्स का इस्तेमाल है आपके घरों में भी, जो पिकल्स हम जो बनाते हैं, अचार बनाते हैं, तो उसको बनाने के लिए इसका एसिटिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है in the form of dilute, यानी डाइल्यूट फॉर्म के अंदर उसको अपने क्या बोलते हैं, डाइल्यूट फॉर्म को विनेगर बोलते हैं, ठीक है ना। और मार्केट में इसको अपने यहाँ पे सिरका के नाम से भी जानते हैं। ओके, पिकल्स के रूप में इस्तेमाल करते हैं इसका, फास्ट फूड में इसका इस्तेमाल करते हैं। फास्ट फूड, फास्ट फूड का नाम सुनते हैं अब तो मुंह में पानी आ गया होगा आपके, लॉकडाउन की वजह से फास्ट फूड सब बंद है, ठीक है। फास्ट फूड देखे ही काफ़ी ऐसा लगता है कि मुद्दतें बीत चुकी है, ठीक है। काफ़ी स्टूडेंट तो वेट कर रहे होंगे कि सबसे पहले लॉकडाउन खुले, तो लॉकडाउन खुलते ही पहले फास्ट फूड पे धावा बोला जाए, ठीक है। तो पिकल्स हो गया, फास्ट फूड हो गया। फास्ट फूड के बाद में अपने कुछ टोमेटो केचप जो बात करें, टोमेटो केचप यानी कि जो हमारे पास में जो सॉस वगैरह होते हैं उसके अंदर भी इसका एसिटिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है। ओके, और नेक्स्ट अपनी बात करते हैं से टार्टरिक एसिड की बात करें, टार्टरिक एसिड, टार्टरिक एसिड किससे मिलता है, टार्टरिक एसिड ऑब्टेन फ्रॉम टैमरिंड जो इमली जो होती है उसके अंदर इसके में इसका इस, मैंने उससे ऑब्टेन होता है। और इसका इस्तेमाल किया था बेकिंग सोडा के अंदर। किसमें? बेकिंग सोडा के अंदर इस्तेमाल किया था। इसको अपने बोलते हैं बेकिंग पाउडर। क्या बोलते हैं? बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल अपने घरों में इसको यूज़ करते हैं, मीठा सोडा के नाम से इसको जानते हैं। बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल आपने देखा होगा, जैसे कि जो ब्रेड वगैरह बनाने में इस्तेमाल किया जाता है, या जो मटर वगैरह जो होते हैं, जैसे कि क्या बोलते हैं, शायद मटर ही बोलते हैं इंग्लिश में, मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा क्या बोलते हैं, ठीक है। यानी कि जो भी फ़ूड आइटम बनाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, जो फास्ट फूड वगैरह जो होते हैं, ठीक है, तो उसको क्रंची बनाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और जो ब्रेड वगैरह में इस्तेमाल करते हैं उसको स्पंजी और उसकी सॉफ्टनेस को इंक्रीज़ करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ओके, और कार्बोनिक एसिड के बारे में बात करें तो ये वीक एसिड है। ये वैसे होता कौन सा है? मिनरल एसिड, ठीक है ना। लेकिन इसको मैं वीक एसिड में यहाँ पे इसको मैं काउंट कर रहा हूँ मैं, क्योंकि वीक एसिड ही है। यहाँ पे कार्बोनिक एसिड, ठीक है ना, कार्बोनिक एसिड की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे इसको अपने इसका इस्तेमाल सॉफ्ट ड्रिंक के अंदर इसका किया जाता है। किसका इस्तेमाल? कार्बोनिक एसिड सॉफ्ट ड्रिंक है, ये जो सोडा वाटर है इसके अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है। ओके स्टूडेंट, तो ये मैंने कुछ आपको एग्जांपल बता दिए कि किसका इस्तेमाल किसमें किया जाता है, कौन सेफ़ है, मान लो कौन सेफ़ नहीं है, किस फॉर्म के अंदर सेफ़ है। और इसके बाद में हम जो नेक्स्ट जो बात करने वाले हैं वो नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे। वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन आपको हैंड टू हैंड आपको मिले वीडियो को अपलोड करते हैं। ओके स्टूडेंट, मिलते हैं जल्दी न्यू वीडियो के साथ में। तब तक जय हिंद, जय भारत, घर पे रहें, सेफ रहें। Okay student.